कहीं सुखा रासन और अनाज बाटना, तो कभी पैकेट बंद खाने पीने का सामान, तो कभी मास्क और सावुन का वित्रन, कभी गरीब रिसा चालको और मजदूरों के हार्थ में रुपए देना, तो कभी बिहार से बाहर फसे मजदूरों के बैंक खाते में आर्थिक मदद पहुचाना, कुछ ऐसे ही दिन चर्याच अभी चल रही है जाप, नेता और सेवादल, पप्पू ब्रिगेट के अध्यच्छे समास सेवी राजू दानवीर की, गौरतलव है कि कोरोना वाइरस से जारी जंग में लोकडाउन हुए अब देर महीने से अधिक हो चुके हैं, इस लोकडाउन की वजह से गरीबो और प्रतिदिन कमाने खाने वाले और परदेश में जाकर रोजी रोटी कमाने वाले लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, इनके घरों के चूले धीरे-धीरे कर ठंडे परने लगे और खाने पीने तक कर संकट सामने आने लग ऐसे में हमेशा से गरीबो और जरुवतमंदों की सहायता करने को ततपर रहने वाले राजू दानवीर ने लगडाउन के अगले दिन से ही इनकी हर संबम मदद करने का बीरा उठा रखा है पपू ब्रिगेट के अध्यच राजू धानवीर ने अपने साथियों के साथ मिलकर पटना और नालंदा के दरदनों मुहलों और इलाकों में घर घर जाकर और सरकों एवं फुट पातों पर जीवन बिताने वाले तमाम जरूरत मंदों को उनकी जरूरत के हिसाब से सूखा रासन पैकेट बंद खाद्य समगरी और आर्तिक मदद पहुचा रहे हैं उनके द्वारा इस चलाए जा रहे हैं मदद अभियान की खबरे विभिन मेडिया पर चलने के बाद राजू के बाहर खते प्रवासी मजदूर भी उन्हें उनके हेल्प लाइन नमबर पर मदद के यह फोन करने लगे राजू दानवीर और उनके टीम द्वारा उन सभी के खातों में भी यतना संभव लगातार मदद भेली जा रही है अभी राजू दानवीर के पास प्रतितिन लगभग 400-500 फोन कॉल इस्थानी और प्रवासी वोगों के आते हैं और उनकी टीम के द्वा पूजा इससे बड़ी कोई पूजा नहीं हो सकती है जाप सुप्रीमो मानिये पूजादव जी का जो सेवा भाव और समर्पन मनत्तावादी सोच रहा है इसी विचार से हमारे सेवा भाव को और विस्तार मिला सही जगा मिला अब यह सेवा भाव उचाई ले रहा है और कई पर्माने पर हम कर रहे है जो बाहर परवासी मजदूर भाई हैं उनके खातों में बैंक खातों में आर्थिक तोर पर यहां से हम जितना बन रहा है यथा संभव भेज रहे हैं पतना नलंदा के कई इलाकों में बेहत पर्मानों पर अपने साथिय दुआरा राशन पानी पटना में जितना फोन आता है पट्डे 400-500 लोगों का वो सभी जगा भी हम राशन भिटवा रहे हैं और यह जब तक लॉक्डोन रहेगा तब तक यह सेवा निरंतर जारी रहेगा राजू दानवीर और उनके जिसे तमाम लोग जो जरुवत मंदों की सहयता को अपना धर्म मानते हैं उन सभी को हमारा सत्सत नमन और धन्यवाद और आप सभी दर्सकों से अनुरोध है कि अभी लोग डाउन के तीसरे चरण में मिली रहत में सोसल डिस्टेंसिंग और खुद को इस जानलेवा वाइरस से बचाने के सभी निर्देसों का जरूर अनुपालन करें मनीश कुमार आपकी आवाज निउस पटना